नमस्कार दोस्तों मैं दिबेलो मंडॉल मेरा यूटूब चैनल पर आप लोगों सागत करता हूं मैं जो निप्टी और बैनिप्टी का डारेक्शन देता हूं तो काल के लिए मुदलब 26 फेबरी 2020 के लिए मैंने इप्टी बैंक्टी पर डारेक्शन बाता हूं तो वीडियो आप अंतर जरी देखिया हूं इसको सब्सक्राइक हूं जो वाइसल लेवेल अंकम्स की नहीं बनाता हूं उसी का थूमें आप लोग को वाइसल लेवेल वाइसल लेवेल से लेवेल अव वह भी आप लोग को रेगुलाब इस पर मिल जाएगा और और इसका नम और भी बहुत सरा चार्ट का सेटप है स्टाटीजी साथ टेक्निक्स हैं वह भी आप लोग को देतने के लिए मिल जागा तो वीडियो आप लोग को सब्सक्राइब कीजिए जरत सेरा सेयर कीजिए औ इसमें क्या करते है गाए और किया क्या है कई सब्सक्राइब चाहिए। भी अब लोग को मिल जाएगा तो देखिए मैंने इधर निप्टी फिप्टी का चार्ट ओपें किया हूँ और इधर देखिए इधर से जो मैंने फिमसी लेबल ड्रा किया था तो इसमें देखिए 61.8 पर्षन का नीचे आ गया है और इधर यह सापोर्ट लिया है तो इधर पास आया है तो देखना पड़ेगा कुछ और निप्टी और क्या और वी कुछ चीज देखना पड़ेगा तो इधर देखिए फ्यूचर्स का लेबल यह सेलिंग जो में आ चुका है इधर इस रीजियन इस रीजियन का नीचे जाप आएगा वालब 11703 अबरी कर नीचे आएगा तो इस रीजियन का चलिस तक यह गया गयत चो शोली स्कांटे उसका नीचे जाएगा तो गया जास आज से विदर चौशर चो सो तक यह आ सकता है गियराएचा सो से बिरेटान आप मिल सकता है और इधर निप्टी तुक का समयर दिया है और इधर यह सपोर्ट बेक करेगा तो यह जर 33144 इधर 3316 तक आसकता है और इधर भी तो लाशा उपर वाट्नी का उपर तो लाशा क्लोजिंग दिया है RSI आर फूचर्स को देखूंगा तो इधर फुचर्स में यह सेलिंग्स साइट में होसह यह 3730 का नीचे आएगा तो 3220 उसके बाद और भी नीचे का सेलिंग्सल्ण में आसकता है है तो इधर窤न चेन में नीन डिलरा को कई को लंगा तो इंदे कि इदार टी को जो और तो देको घेख़नगा कि इधर सनरावात ने इसका next resistance ले 12,000 में है, इसका immediate resistance है, इधर short build up हुआ है, और इधर जो change in open interest है, और इधर long unwending हो रहा है, पूर side में long unwending हो रहा है, resistance में, इधर market का थोड़ा सा उपर लेने के लाले के कोचिस करेगा, लेकिन इधर जो change in open interest है, और इधर change in open interest है, बहुत ज्यादा है, almost double है, और 2700 में इसका support वना है, इधर भी long unwending हो रहा है, ये market को थोड़ा सा उपल देने के कोचिस करेगा, लेकिन इधर आई भी थोड़ा सा call side में, आई भी थोड़ा सा positive है, और add the money में इधर जो change in open interest है, ये भी call side में जो change in open interest है, और इधर foot side में थोड़ा सा change in open interest है, बहुत ही काम ह तो almost four times ज्यादा है, इधर तो लगता है कि थोड़ा सा call side में जो unwending हो रहा है, उसका strength ज्यादा राएगा, और इधर 700 में देखोंगा तो थोड़ा सा, इधर foot side में जो change in open interest है, और call side में जो change in open interest है, और foot side थोड़ा सा काम है, तो इसलिए 1100 से 1100 तो ये अच्छा बूलन बेर तोड़ा सा टागों पर देखने पर मिलेगा, और सा साइड़ा सा मुवमन दीखेगा, लेकिन कभी-कभी market बहुत है, कभी-कभी थोड़ा सा फ्लक्चिट करके उपर जाएगा, और कभी थोड़ा सा फ्लक्चिट करके down आएगा, तो देखना पड़ेगा, जब support बूलन बेर देखने तो अब लोग पादस्ट कर सकता है, कहां का पर जा सकता है, और इदर बैंक्निप्टी का वैने option chain देखने तो यह यह भी 0.68 का असपास है, यह 0.50 का असपास आने का कोशिस करेगा, इदर 31.000 में रेजिस्टेंस वहना है, और इदर लॉंग बिल्डप हुआ है, और इदर जो add the money में, जो IV है, यह put set का IV से ज़्यादा है, और इदर change in open interest, call side में change in open interest बहुत ही ज़्यादा है, और इदर change in open interest है, और इदर जो change in open interest है, वह भी बहुत ज़्यादा इदर सोटिंग हो रहा है, लेकिन रख में, call side में, जोटिंग और सोटिंग फोटिंग थोड़ा सा का स्टींग थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, तो इसलिए market लगता है, इदर भी थोड़ा सा बूलब भी आख कर दोड़ा साब चलेगा कभी-कभी मार्केट उपाद जाएगा तो आप भागेगा तो कभी-कभी थोड़ा सा बहुती डाउन चला आएगा उसके बाद जब सापोर्ट रेजिस्टेंस को ब्रेक कर पाएगा तो उसी कर लें उसी डारेक्शन में मतलब मार्केट चलेगा तो असलहे ही डारेक्ट दीखता है और इधर मैंने ठीखान अतो इधर प्रोब्र के लर्मारेक्षन सॉर्फ्लिंच कर सब्सक्राइब में ने जदा है लेकिन मैंने इसको जब 600 कद दूंगा तो इधर 600 कद देंगे तो इसका प्वाविटी मदलब बढ़ जता है तो तहीं ता कि इसलिए इसलिए समझता है कि ग्यायाद 700 से ग्यायाद 700 के नीचे जाने का मदलब सापर स्ट्रॉंग सापर बहुत ही स्ट्रॉंग रहेगा और इधर टाइब ऑफ एयर का चालने का बहुत ही जदा है इधर 12,000 भी कद दूंगा तो तब भी यह उपर ही मतलब नीचे जाने का प्वाविटी जदा है मतलब उपर भी ज्यादा नहीं जाए पाएगा लेकिन 700 का नीचे भी आने का प्वाविटी बहुत ही काम दिखता ह इधर है के ऐसा है कि 1,337 में इसका तो support दीख रहा है लेकिन इधर 300,000 के जान पंजाने का प्वाविटी काम दीख रहा है 31,000 का रहत मतलब इधर 3,000 तो इसका प्वाविटी अप्टेंड थीखांगा थे दूंगे तो इसका प्वाविटी थे जादा है मुझाब 33,000 धैसा नीसे आ सकता है और इदर मुझाब 34,500 का उपर जाने का पुविटी यह थोड़ासा कम लग रहा है 33,000 धैसा यह दोस्तों को हिसाब से 34,000 पॉष्टों के जाने का पुविवर्टी कम दीख रहा है तो यह सब देखके थोड़ा सा लगता है कि market नीचे आने का poverty थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहा है और मैंने अब लोग को यह इसका रात में तो बाइसे level दिखा दूंगा तो अब लोग को फीबॉनस्य का level दिखाने का कुशिस करता हूं और एक दिन का हिसाब से जो लोग को फाइल मिलता है यह इसका फीबॉनस्य लेगल और भी बहुत कुछ दिखा गया है वह अब लोग देख सकता है इधर देखिए अब लोग यह है फीबॉट पॉइंट यह जो गैंडिप्टी प्यूचर गैंडिप्टी इंडिक्सर यह है फ बढ़ाओ है देली चार्ट में देखिए इधर जो मांतली सपोर्ट मांतली जो सपोर्ट है ये अल्डेडी बेख हो चुका है और इधर चार्ट में भी थोड़ा सा जो इसको